अगर एक परिवार में आप पति पत्नी साथ रह रहे हैं तो कैसे रहना चाहिए, करेंगे इसी बारे में बात। प्लीज़ इस ek sabak channel को सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करना फ्री है। परिवार है तो उसमें गलतियाँ भी होती रहती हैं। गलती किसी ने भी की हो वो गलती ही कहलाएगी, चाहे वो आपके परिवार में किसी ने की है या आपकी पत्नी ने की है। पर पति की क्या आदत होती है कि वो हमेशा अपने परिवार के लोगों की गलती को ढकते रहते हैं, उनकी तरफदारी करते रहते हैं और अपनी पत्नी में गलती निकालते रहते हैं। पत्नी को ही समझाते रहते हैं कि तुमने ये गलती की होगी। ऐसा करने से क्या हो रहा है? आपको क्या लग रहा है कि परिवार वालों की गलती को गलती ना मानकर आपकी पत्नी मान जाएगी कि उन्होंने कोई गलती नहीं करी? अगर आप ऐसा सोच रहे हैं तो आप बहुत गलत हैं। जितना ज़्यादा आप अपने परिवार वालों को ढकेंगे और पत्नी को दोषी ठहराएंगे तो वह अपनी गलती कभी नहीं मानेगी। अरे सीधी सी बात है, कोई वो जब उसने वो गलती की नहीं तो वो क्यों मानेगी? आप सबका दोष उसके ऊपर क्यों मढ़ देते हो? जब उसने की नहीं, इससे क्या होगा कि आपकी पत्नी की सबसे पहले तो आपसे रिश्ता खराब होगा, फिर आपके परिवार वालों से भी रिश्ता खराब होने लगेगा। उसे तो लगेगा मेरा पति हर वक्त परिवार वालों की वजह से ही मुझसे लड़ता रहता है, मुझे गलत बताता रहता है। हर पति यह चाहता है कि मेरी पत्नी मेरे माता पिता भाई बहन की इज्जत करे, तो वह करती भी है। उसे पता है मैं दूसरे घर से आई हूँ, मैं पत्नी हूँ, मेरे फ़र्ज़ हैं। वो इज्जत भी करती है, घर भी संभालती है, लेकिन सब कुछ करने के बाद भी पत्नी ही पति को गलत दिखती है। तो सोचो उसको कितना बुरा लगता होगा। पति कहते हैं कि, कि कोई बात नहीं, छोड़ो, अगर मेरे घर वालों ने कुछ गलत कर दिया तो ऐसा करने से क्या होगा कि पत्नी अभी तक सबकी इज्जत कर रही थी, लेकिन अब उसके मन में सबके लिए इज्जत ख़त्म हो जाएगी। मतलब परिवार वालों ने गलती करी तो छोड़ो, कोई बात नहीं, और अगर कोई गलती के बारे में पता चला और सच सच्चाई बिना जाने ही पत्नी पर आरोप लगा देते हो कि गलती तुमने ही करी होगी, तो पति यहाँ बहुत गलत है। अब पत्नी क्या करेगी? इज्जत तो उसकी परिवार वालों के लिए ख़त्म हो ही जाएगी। अब वो उन पर नज़र रखेगी, उनकी गलतियाँ ज़्यादा देखने लग जाएगी, क्योंकि उसे पता चल चुका है कि आप अपने घर वालों की गलती को गलती नहीं मानते। अब वो आपके घर वालों की गलती देखने के बाद आपको दिखाएगी कि देखो ये इसने किया, ये उसने किया, देखो। उसे प्रूफ दिखाना है कि देखो मैं गल, गलत नहीं होती हूँ, आपके घर वाले भी गलत होते हैं। सब लोग कहते हैं कि पत्नी दो परिवारों को जोड़ती है, लेकिन शादी के बाद पत्नी दूसरे घर से आई होती है। वैसे ही एक पति होता है जो अपने परिवार और अपने पत्नी के बीच एक कड़ी का काम करता है। अगर पति ही पत्नी को गलत ठहराता रहेगा तो हो सकता है आप अकेले में बात करते हो कि पत्नी को गलत ठहरा रहे हैं। अगर आप ही उसे गलत ठहराएंगे तो घर वाले उसको क्या समझेंगे? तो पत्नी और परिवार के बीच पति कड़ी का काम करता है। अगर परिवार में रहना है तो उसको परिवार को और पत्नी को दोनों को समय भी देना आना चाहिए और दोनों के लिए जो जिम्मेवारी बनती है वो भी निभानी आनी चाहिए। अगर किसी से भी गलती हो जाती है और आप पति हैं तो यह मत सोचें कि मेरे पिता ने गलती की या मेरी मदर ने गलती की, मेरे भाई ने की गल की या बहन ने की, तो मैं रिश्तों को ना देखें। आप रिश्तों को ना देखें कि किसने गलती की, गलती तो गलती के तौर पर देखें। क्या आपके माता पिता भाई बहन गलती नहीं कर सकते? गलती तो किसी से भी हो सकती है। तो यह तो आप बहुत बड़ा टॉर्चर कर रहे हैं अपने पत्नी के साथ कि गलती कोई करता है और दोषी उसको बोलते हो आप। यह कहना बेवकूफ़ी होगी। एक पति की मेरे घर वालों से तो कभी गलती हो ही नहीं सकती, ऐसी सोच बहुत गलत है। आपकी पत्नी आपसे गलती के बारे में कम ही बात करेगी। अगर घर में किसी ने गलती भी की होगी ना, वो सोचे कि इस आदमी के क्या मुँह लगना, क्योंकि आपने उसे ही गलत बताना है तो क्यों अपनी बेइज्जती करवाए, इसलिए वो आपसे अब दूर रहने लगेगी। आप उसे ही समझाएंगे तो वह आपसे अब दूर होती जाएगी। इससे आपके पति पत्नी के रिश्ते पर बहुत बुरा असर पड़ेगा। देखो, आप परिवार में रह रहे हो, ठीक है, परिवार भी आपका है, पर पत्नी भी तो आपकी है। आप शादी करके पत्नी को लाए हो तो आपका फ़र्ज़ नहीं है कि उसको समझना, उसकी बात को सुनना, कि सीधा भाई कहीं भी गलती हुई उसको बोल दे कि तू गलत है। अगर मैं तो किसी भी का लड़का लड़की अगर जो शादी भी करने जा रहे हैं तो मैं उनको कहूँगी कि शादी तब करना जब आपके अंदर दो चीज़ें आ जाएं, पेशेंस और समझदारी। तो आप पति हैं, आपने शादी की है, तो आपके अंदर पेशेंस और समझदारी का होना बहुत ज़रूरी है, तभी आप परिवार में शांति से अपने परिवार को भी रख सकेंगे और अपनी पत्नी को भी खुश रख सकेंगे।
आपकी पत्नी कोई पागल नहीं है जो आप हर गलती का जिम्मेवार उसे ठहरा देते हो। इससे आपका अपनी पत्नी से रिश्ता तो खराब होगा ही होगा और आपकी पत्नी का आपके परिवार से भी रिश्ता खराब होगा, क्योंकि उन्हीं की वजह से ही आप पति पत्नी की लड़ाई होती है, आप पत्नी पत्नी को गलत बोलते हो। और जब आपकी पत्नी मायके में यह बात बताएगी कि परिवार में कोई भी गलती करता है तो मेरा पति मुझे ही दोषी ठहराता है, तो इससे क्या होगा, पत्नी के परिवार वाले भी आपकी इज्जत नहीं करेंगे। तो आप पति हैं, परिवार में रहने का तरीका होता है, अपनी पत्नी की इज्जत बनाना आपके हाथ में है। चाहे मैं मानती हूँ आप उसे अकेले में कहते होंगे कि नहीं वो तो गलत नहीं, मेरे परिवार वाले तो गलती नहीं कर सकते, तो ये गलती तुमने की होगी, तो बहुत गलत है बात है, आप तो बहुत गलत इंसान हैं, बहुत गंदे बेकार पति हैं आप तो। तो करना क्या चाहिए? अगर आप लग, आपको लगता है मैं घर का बड़ा हूँ, माता पिता की जिम्मेवारी या बहन की जिम्मेवारी, तो समझदार बनो। समझदार कैसे बनोगे? जिसकी भी गलती है, परिवार छोटा सा ही होगा, ठीक है, सबको बिठाकर बता दो कि आज बहन है तो बहन ये तूने आज गलती करी है, सबके सामने आप कहोगे तो उसको भी समझ आएगी। अगर आप उसके आप उस साथ में छोटा भाई भी रहता है आपका, तो उसको भी समझ आएगी कि उसको भी कुछ सीखने को मिलेगा कि हाँ भाई ये तो गलती हुई है। ऐसे आपके माता पिता ने की है तो माता पिता को आप अकेले में भी कह सकते हैं कि सबके आगे उनकी गलती बताना, आप बेटे हो ठीक नहीं लगेगा कि बहू भी बैठी है या मेरे छोटे बहन भाई भी बैठे हैं। तो आपको बहुत समझदारी से और पेशेंस से काम लेना पड़ेगा, तभी परिवार में आप पति पत्नी रह सकते हो। अगर आप ऐसे पत्नी के साथ व्यवहार करोगे तो पत्नी आप आपको छोड़ दे, आपके साथ ना रहना चाहे, आए दिन मायके चली जाए, तो क्या फ़ायदा होना इस चीज़ का। आप अपना ही तमाशा बना रहे हो। थोड़ी सी समझदारी से काम करो, जिसकी गलती है उसको बोलो, छोटे बहन भाई हैं उनको बोलो, माँ बाप से गलती हुई है तो उनको बोलो। कोई इसमें कोई शर्म की बात नहीं है कि माँ बाप से गलती हुई है और आप समझा रहे हैं। तरीके से बोलो, तमीज़ से बोलो। और अगर पत्नी, ऐसी बात नहीं कि पत्नी गलती नहीं करती होगी, पत्नी भी गलती करती होगी, लेकिन वो करती होगी तो वो मान जाएगी। ऐसा नहीं है कि अपनी गलती नहीं मानेगी, लेकिन आप सबकी गलतियों को दोष उसको दोगे तो फिर वो, वो फिर वो क्यों मानेगी। तो अब मैं वीडियो एंड करती हूँ। प्लीज़ ek sabak चैनल को सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करना फ्री है। Thanks for watching.